प्राइम की सध्या में हम सीखेंगे आज कंपनी का लोगों कैसे हम अपने सेल इन्वाइस में प्रिंड करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का अध्या तो सबसे पहले हम टैली प्राइम के प्रिंड आप्शन पे जाएंगे और यहां पर हम कॉंफिडेशन पे क्लिक करेंगे और यहां पर या तो सो मोर करके हम यहां नीचे की तरफ देखेंगे तो यहां पर दिया है लोगो या आप यहां डारेक्ट सर्च भी कर सकते हैं तो भी यह आप्शन आ जाएगा इसके बाद हम इसी पे प्रेज करेंगे और यहां पर हमें include company logo का option दे रहा है इसे हमें करना होगा yes तो जैसे हम yes करेंगे तो हमारे सामने यह image file पात तो image लगाने से पहले हम आपको बता दे कि किस format का image support करेगा टैली प्राइम में तो यहां पर दिया है only BMP यानी bitmap and JPG joint photography expert group इन दो format में आप लगा सकते हैं और जो recommended size है 96 pixel by 80 pixel जो आपकी vertical लंबाई होगी वो 96 होगी और जो width होगा वो 80 होगा इससे कम जादा भी यह support करता है लेकिन सही जो इसकी fitting होगी वो इसी size में होगा तो कोई जो नहीं कि आप इसी के संकच रखे आप कम जादा थोड़ा भी सिख कर सकते हैं तो सबसे पहले यहां पर हमें उस image का path देना पड़ेगा तो चलिए हम आपको image resize करके और यहां पर कैसे आपको लगाना हम बताते हैं तो हमने यह हमारा जो यह logo है इसे हम इस पर right click करेंगे यह देखे हमने अपना logo रखा हुआ है इस पर हम करते हैं right click और इसे open with और इसे हम Microsoft Office 10 में भी कर सकते हैं resize और paint में करते हैं चलिए paint में करके दिखाते हैं आपको तो यहां पर हम paint software open करते हैं तो image हमारा paint में open हो चुका है और इसे हम करेंगे resize, resize के लिए हम यहां पर जाएंगे तो यह window element में मैंने इसे update कर लिया है तो look मेरा change हो चुका है MS Paint का और पुराने version में आपको जो resize हो आपको यहां पर दिखेगा तो हम resize पे क्लिक करते हैं तो हमारा resize का अप्स ना चुका है और यहां पर हम pixel को set करना है तो pixel में जाएंगे और इसके बाद यहां पर horizontal size और vertical size दिया है यहां पर maintain ratio दिया है window 11 वाले paint में आपको यहां पर check box मिलेगा तो uncheck कर लिजेगा यहां पर करते हैं हम uncheck horizontal size को हम रखते हैं 96 और vertical size को रखते हैं हम 80 तो 96 by 80 size मैंने कर दिया है अब हम इसको कर लेंगे okay जैसे okay करेंगे हमारा यहां precise हो चुका है और इसे हम करेंगे save as save as jpg तो bmpa में भी save कर सकते हैं jpg में भी save करते हैं चलिए हम jpg में ही save कर देते हैं तो यहां से हम jpg save कर लेंगे और file को हम c drive में चलिए इस folder में हमने logo नाम से रख दिया और यह file वहां पे save हो चुका है और इसके location को copy करने के लिए हम इस पे right click करेंगे और इसको property में जाएंगे इसके बाद यहां पे security option पे click करना है और यहां से हमें इसके location को कर लेना है copy copy करने के बाद इस location को इस पात को हमें tally prime की logo वाले option में print करना है तो चलते हैं हम tally prime पे और वहां पे आपको हम location paste करके दिखाते हैं image का जो path मैंने copy किया है हम configuration में जाएंगे और इसके बाद यहां पे logo को search कर लेते हैं और यहां पर इसे yes करने पर और यहां पर हमें उस path को image का जो path है मैंने copy किया है यहां पे हम paste कर सकते हैं तो paste करने का जो तरीका है control भी और इसे आप चाहे तो यहाँ पर select from drive करके भी location दे सकते हैं तो यहाँ से भी दे सकते हैं और copy करके भी आप paste कर सकते हैं तो चलिए और मैंने इसको paste कर लिया है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यह logo है यहाँ पर मैंने set कर लिया है और इसे Skype से हम बाहर आ जाते हैं और चलते हैं Excel इन्वाइस को प्रिंट करके देखते हैं तो यहाँ पर Daybook में Excel इन्वाइस में ने रखा हुआ है इसे हम प्रिंट करेंगे यहाँ से करेंट से हम इसको प्रिंट करते हैं तो जैसे प्रिंट करेंगे और यहां पर प्रिव्यू को देखेंगे तो यह देखिए आपका जो लोगो है यहां पर आ चुका है तो इस तरह हम अपने कंपनी के लोगों को सेल इन्वाइस में प्रिंट कर सकते हैं धन्यवाद